हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं ssc gd के रिगार्डिंग कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको 2nd list के विषय में देने वाला हूं। तो फ्रेंड्स, कई यूट्यूबर आपको गुमराह करने का प्रयास कर रहे हैं। मैं आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको कंप्लीट बताने वाला हूं कि आपका 2nd list जो है वो आएगा या फिर नहीं आएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप ध्यान से देखें तो आपका जो वैकेंसी था वो 25,271 टोटल वैकेंसी था, 25,271। अब चलिए मैं आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन में लेकर के चलता हूं कि आपका फिजिकल के लिए कितना गुना कैंडिडेट को बुलाया गया था। देखिए फ्रेंड्स, ये आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन का पैरा नंबर 13.4 है। इसमें क्या लिखा है आप थोड़ा सा पढ़ लीजिए। Male and female candidates will be shortlisted state and area wise and category wise on the basis of their merit in the computer based examination, including NCC bonus marks if applicable, for appearing in the PT and PST. The number of candidates shortlisted for PT and PST on the basis of their merit in the computer based examination will be about 12 times of the number of vacancies. More number of candidates can be shortlisted against the vacancies of SSF. तो फ्रेंड्स देखिए, आपको इसमें कहा गया है स्पष्ट रूप से कि जितनी भी वैकेंसीज हैं उसके 12 गुना छात्र को, 12 गुना अभ्यर्थी को आपका पीटी के लिए बुलाया जाएगा, यानी फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट और फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। अब देखिए आपका सीट जो है वो कितना है, आपको मैं फिर से बता दूं। देखिए सीट आपका जो है वो 25,271 है। यदि आप 25,271 को मल्टीप्लाई कर देते हैं फ्रेंड्स, कितना से करेंगे, 12 से करेंगे, क्योंकि 12 गुना कैंडिडेट को बुलाया गया है। तो जैसे ही 12 से मल्टीप्लाई कर कर देते हैं तो आपका आता है 30,32,052। तो देखिए तीन लाख, अ, तीन हज़ार दो सौ बावन कैंडिडेट आपका टोटल जो है वो मल्टीप्लाई करने के बाद आता है। 25,271 आपका सीट है, इसको 12 से मल्टीप्लाई कर दिए तो देखिए कितना आ गया, तीन लाख बत्तीस, अ, सॉरी, तीन हज़ार दो सौ बावन। अब देखिए आपका टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट कितना को पीएसटी के लिए यानी कि फिजिकल इफिशिएंसी टेस्ट के लिए बुलाया गया है। अब ध्यान दें फ्रेंड्स, तो थोड़ा सा अगर आप लिस्ट नंबर 4 को देखें तो 2,50,274 कैंडिडेट को आपको मेल के लिए बुलाया गया है। जो मेल कैंडिडेट हैं उनका, अ, टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट कितने को बुलाया गया है, तो 2,50,274। आप थोड़ा सा स्क्रॉल करते हुए नीचे आइए। आप अब नीचे जब आते हैं फ्रेंड्स तो आप देख सकते हैं कि 3,967 जो है वो फीमेल कैंडिडेट को लिए, फीमेल कैंडिडेट को, अ, पीएसटी के लिए बुलाया गया है। तो 30,967 यहाँ पे हो गया आपका, और यहाँ पे कितना हो गया 2,50,274। ठीक है फ्रेंड्स, ये मेल और फी-, फीमेल का टोटल आ गया। उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि एसएसएफ के लिए कितना बुलाया गया है। तो एसएसएफ के लिए देखिए फीमेल कैंडिडेट को यहाँ पे ईडब्ल्यूएस के लिए 60, एससी के लिए 105, एसटी का 45, ओबीसी का 165 और यूआर का 315। ये अगर टोटल हम कैलकुलेट करते हैं फ्रेंड्स तो आपका आ जाता है 690। तो 690 ऐसे कैंडिडेट हैं जिनको एसएसएफ फीमेल के लिए बुलाया गया है।
एसएसएफ फीमेल के लिए बुलाया गया है। उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि मेल के लिए जो है वो कितने एसएसएफ कैंडिडेट को बुलाया गया है। तो देखिए फ्रेंड्स, मेल के लिए यदि हम बात करें तो ईडब्ल्यूएस का आपका दो सौ पचासी, एससी का चार सौ बीस, एसटी का दो सौ दस, ईएसएम का यानी रिटायर्ड सर्विसमैन का तीन सौ साठ, ओबीसी का सात सौ पैंतीस, यूआर का बारह सौ साठ। यदि इसको जोड़ते हैं ना फ्रेंड्स तो आपका आ जाता है तीन हज़ार दो सौ सत्तर। तो देखिए इसको जोड़ने पे तीन हज़ार दो सौ सत्तर कैंडिडेट हुआ। अब मैं टोटल कैंडिडेट को आपको जोड़ के बता देता हूं कि कितने कैंडिडेट को आपका फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट के लिए बुलाया गया है। तो देखिए दो लाख पचास हज़ार दो सौ चौहत्तर यहाँ पे हो गया, दो लाख पचास हज़ार दो सौ चौहत्तर आपका यहाँ पे मेल के अंदर हो गया। उसके बाद तीस हज़ार नौ सौ सड़सठ जो है वो आपका फीमेल के लिए हो गया, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद एस एस एफ फीमेल की बात करें तो छः सौ नब्बे हो गया और एस एस एफ मेल की बात करें तो तीन हज़ार दो सौ सत्तर हो गया। यदि सबको आप कैलकुलेट करते हैं ना फ्रेंड्स तो दो लाख पचासी हज़ार दो सौ एक कैंडिडेट आ जाता है। तो देखिए दो लाख पचासी हज़ार दो सौ एक कैंडिडेट को फाइनली पीएसटी के लिए यानी फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट और फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट के लिए आपको बुलाया गया है। लेकिन जैसे ही आप यहाँ पे आ, सीट को मल्टीप्लाई करते हैं, जैसा कि सीट आपको पच्चीस हज़ार दो सौ इकहत्तर था और इसको बारह से जब आप मल्टीप्लाई करते हैं तो टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट आता है आपका तीन लाख तीन हज़ार दो सौ बावन, ठीक है फ्रेंड्स, तीन लाख तीन हज़ार दो सौ बावन कैंडिडेट आपका आ जाता है। और आपको बुलाया गया है कितना पीएसटी के लिए, तो ओनली दो लाख पचासी हज़ार दो सौ एक कैंडिडेट को बुलाया गया है। तो देखिए फ्रेंड्स, बुलाना चाहिए था तीन लाख तीन हज़ार दो सौ बावन कैंडिडेट को, लेकिन बुलाया गया है दो लाख पचासी हज़ार दो सौ एक कैंडिडेट को। मतलब अभी भी इनको कम अगर माइनस करते हैं यहाँ पे तो आपका आता है अठारह हज़ार इक्यावन, मतलब अभी भी अठारह हज़ार इक्यावन कैंडिडेट को बुलाया जाना बाकी है। तो आप मैक्सिमम चांस रखिए कि आपका 2nd list जो है वो आ सकता है इसी मंथ के अंदर। और देखिए फ्रेंड्स, आप यहाँ से ये प्रूफ हो जाता है कि अठारह हज़ार इक्यावन कैंडिडेट ऐसे हैं जिनको फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट के लिए नहीं बुलाया गया है, इनको बुलाया जाना चाहिए फ्रेंड्स। तो देखिए अगर आपका 2nd list आना होगा तो आप श्योर मानिए कि इसी मंथ के लास्ट तक आपका जो है वो आ जाएगा 2nd list. और आपका जो फिजिकल होना है फ्रेंड्स वो जून के महीने के अंदर जो है वो एसएससी के द्वारा तय की गई है। तो मैक्सिमम चांस रखिए कि जून के अंदर आपका फिजिकल हो जाएगा। और फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों तक इसे शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए। धन्यवाद दोस्तों पूरा वीडियो देखने के लिए।